नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कुंभ राशि वालों, आपके ऊपर चल रही है शनिदेव की साढ़े साती का पहला चरण और शनिदेव हो रहे हैं अस्त। तो शनिदेव के अस्त होने से आप कुंभ वालों के जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है, तो तमाम बातें जारी है, वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो कुंभ वालों, शनिदेव आपके लग्न और बारहवें भाव के स्वामी हैं और शनिदेव आपके बारहवें भाव में अस्त होने जा रहे हैं। अब आपको अपने जीवन के हर बातों को लेकर, हर जैसे रास्ते में बाधाएँ थोड़ी बहुत आएंगी, क्योंकि करियर और धन के मामलों में आपकी जो गति है पहले की तुलना में थोड़ी धीमी रफ्तार से बढ़ रही है और जो कार्यस्थल पर दबाव की वजह है ना, ये आपको थोड़ा और मेहनत करवाएगा। अब इस समय थोड़ा सा प्रतिकूल परिस्थिति भी है, तो व्यक्तिगत जीवन में भी आपको थोड़े बहुत कष्ट हो सकते हैं। क्या करेंगे? देखिए, ओम नमः शिवाय का जितना ज़्यादा आप, आप जप करेंगे उतना अच्छा है। लेकिन दूसरी तरफ जो कुंभ वाले हैं, एक खास बात देखिए, यहाँ पर सबसे बड़ी बात क्या है कि शनिदेव धीमी गति से चलते हैं और वे आपके बारहवें भाव में अभी स्थित हैं। अब क्या होगा, आपका जो करियर है ना, आपका जो आर्थिक जीवन है, इस पर आपको बहुत ध्यान बनाए रखना है, क्योंकि इसमें चुनौतियां बहुत ज़्यादा होगी। अगर आप जॉब करते हैं, हो सकता है आप नौकरी से संतुष्टि ही ना हो। साथ ही इस समय काम की अधिकता है, काम का थोड़ा दबाव है, इसलिए मेहनत तो करवाएगा। अब कार्यस्थल पर काम का बोझ है जो आपके लिए, बस ये समझ लें कि आलस्य को त्याग दें और आपके जो सहकर्मी हैं, आपके साथ जो लोग काम करते हैं, आपके जो अधिकारी हैं, आपके बॉस हैं, उनसे आप इस समय जितना आप चाहते हैं उतना ज़्यादा सम्मान आपको नहीं मिलेगा, लेकिन आप अपने कार्य से उनको सम्मोहित कर सकते हैं और अपने पक्ष में फैसले को बदलवा सकते हैं। अगर आप व्यवसायी हैं तो व्यवसाय में सोच समझकर पैसे इन्वेस्ट करें, ज़रूरत से ज़्यादा सामान उधार देने से बचें, ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा सामान इसमें यानी कि पैसों का निवेश ना करें, क्योंकि नुकसान हो सकता है। इसलिए व्यवसाय में विस्तार करते हुए अगर आप ऊंचाइयों को ले जाना चाहते हैं तो भी ये समय ऐसा है कि पूरे चौंतीस दिन आपको शांत रहना होगा। लेकिन पार्टनरशिप से जुड़ा कोई भी व्यवसाय करते हैं तो भी बहुत अच्छा नहीं है, इसलिए आपको शांत रहकर धीरे-धीरे इस समय को काटना होगा। पर धन की बात करें तो धन चोरी होने का, खोने का, लॉस लगने की संभावना है। तो आप अगर कोई यात्रा करते हैं, आपके पास पैसे हैं, आपके पास कोई भी तरह का कोई भी चीज़ है, लापरवाह रवैया को छोड़ दें, क्योंकि कुंभ वाले थोड़े लापरवाह होते हैं। तो आर्थिक तंगी से बचने के लिए धन से जुड़ी योजनाओं को सही तरीके से बनाइए, धन का इस्तेमाल सही तरीके से कीजिए और आपकी जो पर्सनल जीवन है, व्यक्तिगत जीवन है, इसमें भी थोड़े कष्ट है तो आपके और जीवन साथी के बीच समझ की कमी दिखती है, बेवजह तर्क विवाद हो सकते हैं और आपके साथी के साथ आपका रिश्ता इस कारण प्रभावित ना हो जाए, इसका भी ख्याल रखें। हालांकि शनिदेव का अस्त होने से स्वास्थ्य के मामलों में भी आपको थोड़ा सा अपना ध्यान रखना है, खासकर पैरों की समस्या या बेचैनी, कमजोरी, ये चीज़ें हैं तो थोड़ा फिट रखें खुद को और हर समस्या से आपको निजात बस स्वयं का डॉक्टर न बन के बल्कि डॉक्टर के पास जाइए, अपना इलाज कराइए, यकीनन चीज़ें बढ़िया हो जाएगी। कष्ट ज़्यादा हो तो क्या करेंगे? जितना ज़्यादा हो नमः शिवाय का जप करें और शिवलिंग पर नियमित रूप से एक लोटा जल जल अर्पित करें। शिवजी ही आपकी चारों दिशाओं से रक्षा करेंगे। बहुत सिंपल है। तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखकर इस शनिदेव की जब अस्त हो जाएंगे, आपकी शुरुआती चरण है साढ़े साती का, तो जो कष्ट है ना वो कष्ट थोड़ा कम होगा। तो हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।